हेलो गाइस, कैसे हो? I hope आप सभी बहुत अच्छे हो। सो गाइस, आज की video में आपको कुछ टेक न्यूज़ देने वाला हूँ। काफ़ी इंटरेस्टिंग टेक न्यूज़ है। जैसे कि व्हाट्सअप का मल्टी डिवाइस के बारे में जो जिक्र चल रहा था उसके बारे में बात करने वाले हैं। Redmi K twenty launch की डेट के बारे में बात करने वाले हैं और redmi note ten की जो लॉन्चिंग डेट है उसके बारे में बात करने वाले हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम अनुप कुमार, आप देख रहे हैं anuaktechnicalshow. So guys, video start करते हैं। सो गाइस, यहाँ पे सबसे पहले हम बात करते हैं redmi note ten के बारे में। redmi note ten की जो लॉन्चिंग डेट है उसके बारे में बात करते हैं। जैसा कि आपको पता ही होगा कि आज के दिन, आज सुबह दस बज के दस मिनट पे इस जो redmi note ten है इससे रिलेटेड कुछ इन्फॉर्मेशन आनी थी, वो इन्फॉर्मेशन आ चुकी है। redmi note ten जो मोबाइल है वो मोबाइल मार्च में लॉन्च होने वाला है। सो गाइज़, अभी मैं आपको जो दूसरी टेक न्यूज़ देने वाला हूँ काफ़ी इंटरेस्टिंग है, जो कि मैंने आपको पहले बताया था। मोबाइल जो मैंने पहले आपको बताया था leaked mobile ROG 5 mobile, उसके बारे में आपको बता देता हूँ। काफ़ी इंटरेस्टिंग टेक न्यूज़ सामने आई है कि जो ये मोबाइल लॉन्च होगा सिक्सटीन जी बी रैम के साथ ये लॉन्च होगा। इसके अंदर आपको सिक्सटीन जी बी रैम देखने को मिलेगी। काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है और जब ये लॉन्च होगा तो देखते हैं कि किस प्रकार से मोबाइल होगा। और जैसा कि मैंने पहले बताया भी था कि ये लॉन्च होने से पहले लीक हो चुका है। इसका डिज़ाइन मैंने आपको दिखा दिया था, एक बार फिर से मैं आपको दिखा देता हूँ। ये कुछ इस प्रकार से दिखता है, पीछे की साइड आप देख सकते हैं। काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है। अभी मैं आपको बताने वाला हूँ रेडमी के मैं आज दो टेक न्यूज़ मैं आपके लिए लेके आया हूँ। एक तो हो चुकी थी redmi note ten, अब मैं आपको दूसरी बताने वाला हूँ redmi k40। इसकी भी मैं आपको Launch Date बताने वाला हूँ। काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है और जल्द ही ये मोबाइल लॉन्च होगा। 25 फरवरी को ये मोबाइल जो होगा लॉन्च होगा और ये इसकी लॉन्चिंग डेट आ चुकी है। 25 फरवरी को ये मोबाइल लॉन्च होगा। अभी हम बात करते हैं WhatsApp multidevaice के बारे में। मल्टी डिवाइस से रिलेटेड एक इन्फॉर्मेशन सामने आई है, एक स्क्रीनशॉट सामने आया है आईओएस के बीटा वर्जन में। व्हाट्सएप के अंदर जो लॉगआउट का ऑप्शन आ चुका है, सेटिंग में जाके हम जो अकाउंट में जाते हैं वहाँ पे लॉगआउट का ऑप्शन आ चुका है। इससे ये पता चलता है कि जल्द ही व्हाट्सएप के अंदर जो मल्टी डिवाइस का जो अपडेट जो थी, मल्टी डिवाइस की जो अपडेट है वो जल्द ही हमें देखने को मिलेगी, क्योंकि लॉगआउट का ऑप्शन आ चुका है। मल्टी डिवाइस में चलेगा तभी तो जो लॉगआउट का ऑप्शन होगा। और ये अभी आईओएस के बीटा वर्जन में ये चीज़ देखने को मिली है और देखते हैं कि एंड्रॉयड में कितने दिनों के बाद आती है ये अपडेट और देखते हैं कि व्हाट्सएप मल्टी डिवाइस किस प्रकार से सपोर्ट करता है। वैसे बट मेरे ख्याल से व्हाट्सएप को मल्टी डिवाइस नहीं करना चाहिए था, क्योंकि व्हाट्सएप को एक ही मोबाइल में जब हम लॉगिन रखते थे, दूसरे मोबाइल में अगर गलती से लॉगिन हो जाता था तो हमारे मोबाइल से वो लॉग आउट हो जाता था और हमें पता चल जाता था कि कुछ ना कुछ गड़बड़ है। अभी मल्टी डिवाइस के अंदर, इसके अंदर मैं जहाँ तक सोच रहा हूँ व्हाट्सअप अब हैक होने के चांसेस ज़्यादा बढ़ जाएंगे, क्योंकि मल्टी डिवाइस आने के बाद ये मल्टी डिवाइस में तो चलने वाला है, हैक होने के चांस ज़्यादा बढ़ सकते हैं मुझे जहाँ तक लगता है, मैं आपको बता रहा हूँ। इसलिए अगर एक ही मोबाइल में दो व्हाट्सअप तो चला सकते हैं, लेकिन एक ही व्हाट्सअप दोनों मोबाइल में कैसे, क्यों और कैसे चलाएंगे ये तो आने के बाद ही पता चलेगा कि क्या काम में लेने वाले हैं हम मल्टी डिवाइस व्हाट्सअप के फीचर को। और आपको क्या लगता है व्हाट्सएप के मल्टी डिवाइस फीचर को लेके कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। आज की video बस यहीं पे ख़त्म करते हैं। आपको video कैसी लगी कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। अगर आपको video पसंद आई तो प्लीज़ लाइक कमेंट शेयर। मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए धन्यवाद।